नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। किसान भाइयों, जब हम अब इस साल गन्ने की बुआई करेंगे, क्योंकि मौसम में पिछले साल बहुत ज़्यादा नमी रही, इसी वजह से इसमें फंगस का बहुत ज़्यादा प्रकोप आया, क्योंकि सभी क्षेत्रों में जीरो दो सौ अड़तीस की बुआई किसानों ने कर रखी और बीज बदलने में काफ़ी समय लगेगा। तो हमें इस बार बहुत सावधानी से गन्ने की देखभाल करनी स्टार्टिंग से ही। जब हम 30 से 40 दिन 50 दिन की जो अपनी फसल होती है, जमाव से 60 दिन की जो हमारी फसल होती है, अगर उसकी अच्छी तरीके से देखभाल कर लेते हैं और बहुत अच्छा उसका जमाव ले लेते हैं, तो हमारी, हमारा जो गन्ना है वो लास्ट तक बिल्कुल भी दबाव में नहीं आता। जो फसल हमारी स्टार्टिंग में ही ग्रोथ अच्छी ले लेती है, जमाव अच्छा ले लेती है, वो गन्ना निश्चित तौर पे किसान भाइयों बहुत अच्छा निकलता है। और जिस गन्ने में शुरू में ही जमाव अच्छा नहीं आता, रोग आ जाते हैं, तो वो गन्ना पिछड़ जाता है। किसान साथियों, 60 दिन तक हमें क्या काम करने चाहिए बुआई से, कौन-कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल करना, कौन-कौन से खाद का इस्तेमाल करना, इस बारे में आज बात करेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण समय होता है वो 30 से 60 दिन के बीच ही होता है। किसान भाइयों, पिछले साल की क्लाइमेट कंडीशन देखते हुए जीरो दो सौ अड़तीस में जो फंगस आई, इस साल हमें थोड़ी सी स्ट्रैटेजी शुरू से ही अपनी इस तरीके की बनानी पड़ेगी कि अगर बरसात में गन्ना बिगड़ने की संभावना फिर से बनती है तो हमें किन किन दवाइयों का इस्तेमाल शुरू से ही करना ताकि हम इसे फंगस से बचा सकें। मिट्टी से ही 60 दिन 70 दिन हमें क्या काम करने और जब हमारी बरसात की शुरुआत होगी तब हमें कौन-कौन से काम करने ताकि ये नुकसान जो इस साल हुआ इससे बचा जा सके। किसान भाइयों, पिछले साल का ये सीजन देखने के बाद हमें सीख लेनी चाहिए कि ज़्यादा हमें किस चीज़ पे ध्यान देना और किस चीज़ से इस गन्ने को बचाना। जीरो दो सौ अड़तीस निश्चित तौर पे बहुत अच्छा गन्ना है और इसे फंगस से बचाना। किसान साथियों, ये जो फंगस है, बहुत अच्छे गन्ने की ग्रोथ स्टार्टिंग में किसान भाइयों की चली थी, लेकिन बरसात के सीजन के बाद सारा गन्ना बिगड़ गया। तो हमें उससे सीख लेनी है और किस किस दवाई का किस प्रकार प्रयोग करना, आज सबसे ज़्यादा बात इस पर करेंगे और जमाव से, खरपतवार से लेके बेसल डोज से लेके दवाइयों तक सभी पे चर्चा करेंगे किस तरीके से हमें इस गन्ने को इस साल बहुत अच्छी प्रो, प्रोग्रेस लेनी इससे। किसान साथियों, सबसे पहले आप बुआई के समय की बात करते हैं, बेसल डोज की बात करते हैं। जैसा कि मैं हर वीडियो में कहता हूं, अगर आपको गन्ने की अच्छी फसल लेनी है तो किसान साथियों दो बुग्गी का बीघा आपको गोबर की सड़ी हुई खाद डालनी है, गहरी जुताई करनी है। गहरी जुताई करने के बाद आपको गहरे ही खूड़ निकालने हैं अपने तीन जो खुरपों का लेजर होता है उससे भी, और उस पर बहुत हल्की मिट्टी लगानी, बहुत ही हल्की, बहुत ही हल्की मिट्टी लगानी और उसमें बहुत ही हल्का पानी देना। बेसल डोज पे अब आता हूं गोबर की खाद के बाद। सबसे पहले एक बैग डीएपी, एक बैग पोटाश, एक बैग ह्यूमिक एसिड 5 किलो बुआई में जो आपको इस्तेमाल करना। और किसान साथियों माइक्रोराइजा का इस्तेमाल करें कि बुआई में ही। और किसान भाइयों एक बैग 25 किलो का कैल्शियम नाइट्रेट का हमें इस्तेमाल करना। किसान साथियों, कैल्शियम नाइट्रेट बिल्कुल डालना, चाहे आप डीएपी की मात्रा कम कर दीजिए, पोटास की मात्रा कम कर दीजिए। सबसे ज़्यादा प्रभाव जमाव में, ब्यांत में, गन्ने की मोटाई में कैल्शियम नाइट्रेट करता है। ह्यूमिक एसिड का जरूर प्रयोग करना किसान भाइयों, सबसे ज़्यादा जमाव में, ग्रीनरी में ह्यूमिक एसिड जो है हमारा काम करता है। ये दोनों खाद बिल्कुल मस्ट है। बेसल डोज का आपको मैंने बता दिया। इसके बाद जब हमारा गन्ना 30 से 40 दिन का हो जाता है किसान साथियों, जब गन्ने पे जमाव आ जाता है और 40 दिन का हमारा गन्ना हो जाता है तो उसमें खरपर खरपतवार जमने स्टार्ट हो जाते हैं। किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं, सबसे अच्छा हथियार हमारा खरपतवार नष्ट करने का यह है कि आपके पास अगर हाथ की रोटरी है, रोटावेटर जिसको बोलते हैं, पावर टिलर जिसको बोलते हैं, उसकी आप निराई गुड़ाई स्टार्ट कर दीजिए। अगर आप उसको छोड़ देंगे तो वो दूसरे पानी तक ही इतना बड़ा बड़ा हो जाता है कि संभालना मुश्किल हो जा। इसीलिए पहले उसमें ही बहुत हल्की निराई गुड़ाई उसकी करनी बहुत आवश्यक है। पाटा ना लगाए किसान साथियों, हमारे क्षेत्र में बहुत बड़े गलती किसान ये करते हैं कि बुआई के बाद उस पर मिट्टी लगा देते हैं और बहुत ज़बरदस्त तरीके से उस पर पाटा लगा देते हैं। इससे जमाव तो हो जाएगा लेकिन ब्यांत नहीं होगा, गन्ने की मोटाई पे भी फर्क पड़ता है हर चीज़ पे। किसान भाइयों, दो पानी तक उस पर बिल्कुल भी पाटा न लगाए। बीच में आप हल्का रोटावेटर चला दो या हल चलवा दो, पांच खुरपे वाला जो हमारा आता है उससे ही हल्की हल्की मिट्टी खूड़ में चली जाएगी। कुछ तो हमारा जो घास है खूड़ का वो खत्म हो जाएगा और जो बीच में जम रहा है वो भी खत्म हो जाएगा। किसान भाइयों, बहुत सारे किसान क्या करते हैं, टू फोर डी एट्राजीन की स्प्रे कर देते हैं। वो भी बहुत, अगर जरा सी भी मात्रा इस दवाई की ज़्यादा हो जाती है किसान साथियों तो हमारे गन्ने की बढ़वार पे तुरंत ही फर्क पड़ता है। हालांकि बहुत सारे किसान इसे अपनाते हैं और ये कारगर भी है। टू फोर डी एट्राजीन अगर आप अपने क्षेत्र में पाँच बीघे में इस्तेमाल करते हैं तो उससे हमारे खरपतवार नष्ट हो जाते हैं, लेकिन उसका बुरा प्रभाव हमारे गन्ने की ग्रोथ पे पड़ता है। इसलिए किसान भाइयों, सबसे अच्छा है कि आप उसमें हल चलाएं या पावर टिलर से उसकी निराई गुड़ाई करें। किसान भाइयों, अब बात करते हैं जब हम गन्ने की बुआई करते हैं तो उस समय पे हमें किस किस दवाई का प्रयोग करना है, क्योंकि ज़मीन से ही हमें फंगस भी ख़त्म करनी, अपनी दीमक का भी ध्यान रखना, और जो हमारा कनसवा कीट होता है वो सबसे पहले गन्ने पे अटैक करता है। आप गन्ना निकलने के बाद उसमें कनसवा ना लग सके, इसलिए या तो बुआई में आप कार्टप का प्रयोग करिए या आप प्रयोग करिए थाइमेथोक्सोम और फिप्रोनिल, दोनों दवाइयों को मिला के आप डाल दीजिए। कार्टप आप पाँच किलो ले सकते हैं, पाँच से सात किलो, थाइमेथोक्सोम और फिप्रोनिल पाँच से सात किलो ले सकते हैं। और अब आते हैं किसान भाइयों पहले पानी पे। जब हमने पहला पानी तो बुआई के समय दिया, हमारा गन्ना जम गया, तीस दिन का हो गया, हमने दवाई भी डाल दी, खाद भी डाल दिया। अब हमारा गन्ने को जब हम तीस दूसरा पानी देते हैं तीस से चालीस दिन के बीच में, उस समय हमें किस खाद का प्रयोग करना। किसान साथियों, आपने बेसल डोज डाल दी, लेकिन जब हमारा गन्ना निकल के चलता है उस टाइम पे हमें एक डोज और देनी है। और अगर आप मेरे तरीके से डोज देंगे तो आपके आधे खात में ही बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट आओगे। जो आपने डोज बेसल डोज दिया उससे भी तगड़े रिजल्ट आपको मिलेंगे। किसान भाइयों, पच्चीस किलो डीएपी, पच्चीस किलो यूरिया आप दो सौ लीटर पानी में घोल बना लो।
और आप उसको पानी के साथ चला दो। किसान भाइयों, आपको बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेंगे। एक बैग डीएपी डालने की ज़रूरत नहीं है, एक बैग यूरिया डालने की ज़रूरत नहीं है। जब आप घोल बना के दोगे, वो घुल के आपके पाँच बीघे खेत में पूरे के पूरे में ये फैलेगी। एक एकड़ की ये डोज है किसान साथियों। और एक चीज़ और मैं बता दूं, यूरिया का ज़्यादा प्रयोग नहीं करना किसान भाइयों। यूरिया के ज़्यादा प्रयोग से इसमें कीट लगने की संभावना बहुत बढ़ जाती है, क्योंकि हमने पहले पानी पे ही दवाई, बुआई पे ही दवाई दवाई डाल रखी है। आप पाँच किलो बीघे के यूरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप घोल बना के देते हैं। अगर आप घोल बनाना नहीं चाहते तो इन दोनों चीज़ को मिलाइए, पचास किलो ये दोनों चीज़ें हो जाएंगी। आप अपने पहले पानी पे इन दोनों चीज़ों को दीजिए। किसान साथियों, जब हमारा गन्ना को हम पहला पानी देते हैं, उससे पहले हमें एक काम और करना। पहले पानी पे अगर आप बिल्कुल सिक्योर होना चाहते हैं तो कोरोजन, वॉल्यूम फ्लेक्सी या किसी भी बहुत अच्छी दवाई का आप एक बार इस्तेमाल ज़रूर करें। तीस नब्बे दिन तक ये दवाइयाँ आपके गन्ने की बिल्कुल पूर्ण रूप से रोकथाम कर देंगी। किसान भाइयों, इस टाइम पे क्योंकि गर्मी होती है, जब हम फरवरी मार्च के गन्ने की हम बुआई करते हैं तो इसमें फंगस आने का खतरा बहुत ही कम रहता है। इस टाइम पे कनसवे का बहुत ज़्यादा जोर रहता है। अगर आप इन दवाइयों का प्रयोग करेंगे तो बिल्कुल भी कनसवा आपके गन्ने पे नहीं लगेगा। और किसान साथियों, आप इन दवाइयों के साथ वॉल्यूम फ्लेक्सी या किसी अन्य दवाई के साथ अगर फंगस की भी दवाई डालना चाहते हैं तो बहुत अच्छी और बहुत सस्ती, जो मैं बहुत सारी वीडियो में बता चुका हूं, कार्बनडाजिम प्लस मैनकोजेब बहुत अच्छी और सस्ती दवाई है। या आप बेवेस्टीन का प्रयोग करें। बेवेस्टीन किसान भाइयों बहुत अच्छी और बहुत ही ज़बरदस्त काम करने वाली है फंगस पे। या आप प्रोफेक्स के नाम से आती है किसान साथियों, प्रोफेनोफोस प्लस साइपरमेथ्रिन का ही कॉम्बिनेशन है, बहुत ज़बरदस्त इसका रिजल्ट आता है किसान साथियों, इसका प्रयोग करें। एक दवाई आती है सिजेंटा कंपनी की, कराटे के नाम से आती है, सौ एम एल का पैक है किसान भाइयों, बहुत सस्ती दवाई है, इसके अंदर भी प्रोफेनोफोस प्लस साइपरमेथ्रिन होता है। और किसान साथियों पीआई कंपनी की एक आती है रॉकेट के नाम से, किसान भाइयों बहुत अच्छा इसका भी फंगस पे रिजल्ट है। किसान भाइयों एक और दवाई है नागार्जुन कंपनी की प्रोफेक्स करके, इसमें भी साइपरमेथ्रिन प्लस प्रोफेनोफोस है, बहुत ज़बरदस्त इस, इस कंपनी के भी रिजल्ट है। तो किसी अच्छी कंपनी की आप ये फंग फंजीसाइड का इस्तेमाल करें किसान भाइयों, फंगस से ही ज़्यादा खतरा है। इसके बाद जब हमारी बरसात शुरू होती है, उससे पहले जो हमारा जून का महीना है, जुलाई में हमारे यहाँ पे बरसात शुरू होती है, किसान भाइयों इस फंजीसाइड का इस्तेमाल आप ज़रूर कर दें बरसात शुरू होने से पहले, क्योंकि जब नमी बढ़ेगी तभी फंगस का अटैक बहुत ज़्यादा इस गन्ने में देखा गया। और लास्ट में किसान भाइयों मैं एक चीज़ और बताऊं आपको कि हर चालीसवें दिन फंजीसाइड का हमें स्प्रे करना ही करना है। और किसान साथियों वो फंजीसाइड आप बदल बदल के भी कर सकते हैं, आपको किसी भी दुकान पे जाओगे आपको बहुत अच्छे अच्छे फंजीसाइड मिल जाएंगे। सिजेंटा के भी है और नागार्जुन के भी हैं और पीआई कंपनी के भी हैं, आपके बहुत सारी कंपनियों के बहुत अच्छे अच्छे फंजीसाइड है। अगर आप बदल के प्रयोग करेंगे तो और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। किसान साथियों सब में मात्रा अलग अलग रहती है, तो हर स्प्रे में चालीसवें दिन आप बदल के स्प्रे करें। और सबसे सस्ती और अच्छी दवाई तो केवल कार्बनडाजिम और मैनको मैनकोजेब प्लस बवस्टीन ही है, बहुत ही सस्ती दवाई है, नहीं तो सभी कंपनियों के रेट बहुत ज़्यादा है।